Welcome to StudyIQ. My name is Amit Varidhi Kilor. भारतीय रेलवे इस समय फाइनेंशियल डिस्ट्रेस में है और कई Organisational Issues के बीच से भी गुजर रही है। We will discuss कि भारत रेल जो है, रेलवे जो कि इंडिया की सबसे बड़ी पब्लिक एस्टेब्लिशमेंट है, उसके साथ क्या-क्या इश्यूज चल रहे हैं देखते हैं। यूजुअली जो रेलवेज का एनालिसिस था वो हमेशा बजट के साथ हो जाया करता था, लेकिन जो रेलवे बजट है अब वो बेसिकली जो यूनियन बजट होता है उसके साथ ही मर्ज कर दिया गया, तो उसके ऊपर से थोड़ी सी स्पॉटलाइट हट गई है। जो पुराने छात्र हैं, अगर पहले से तैयारी कर रहे हैं, 2016 से को पुराने छात्र हैं, तो वो जानते हैं कि पहले बजट के साथ साथ एक अलग से रेलवे बजट भी आया करता था, यूनियन बजट से 2-3 दिन पहले आ जाता था। तो उसके साथ साथ रेलवे बजट पर एक अलग से डिस्कशन होती थी, रेलवे की फाइनेंशियल हेल्थ, रेलवे के ऑर्गेनाइज, Organisational Issues को अलग से डिस्कस कर लिया जाता था। हाउएवर अब जो रेलवे का बजट है वो यूनियन बजट के साथ ही किया जाता है। इसके बारे में एक हिस्ट्री की छोटी सी बात जान लेते हैं, कहीं UPSC में किसी Prelims में पूछा जा सकता है कि Acworth Committee, ये अंग्रेजों के समय की एक कमेटी है, Acworth Committee. एक रेलवे इकोनॉमिस्ट थे एक्वर्थ, ब्रिटेन के ही थे, उन्होंने 1922 में ये सजेस्ट किया कि रेलवे का अलग से बजट आना चाहिए। तो 1924 में जो गवर्नमेंट थी, ब्रिटेन गवर्नमेंट उस समय जो हुआ करती थी, उन्होंने बेसिकली रेलवे का अलग से बजट लाना शुरू कर दिया। और उसके बाद फिर वो एनुअल सिस्टम हो गया था कि हर साल रेलवे का नया बजट अलग से यूनियन बजट के अलग प्रेजेंट किया जाता था। ये जो प्रैक्टिस थी ये 2016 तक चली थी। लास्ट में जब सुरेश प्रभु रेलवे मिनिस्टर थे, उन्होंने हमारा लास्ट रेलवे बजट प्रेजेंट किया था। लेकिन 2016 सितंबर में जो गवर्नमेंट थी उन्होंने बोला कि रेलवे बजट को इस समय यूनियन बजट के साथ मर्ज कर दिया जाता है। तो टोटल 92 साल तक ये प्रैक्टिस चली और उसके बाद अब इसको हटा दिया गया। अब जो रेलवे बजट है वो यूनियन बजट के साथ ही आता है। इस बार का अगर आपने बजट पढ़ा हो, क्योंकि बजट पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है, हर साल बजट से संबंधित 3 से 4 या 5 क्वेश्चन UPSC में आने ही होते हैं। इकोनॉमिक सर्वे और बजट को मिला के उसमें से या तो गवर्नमेंट स्कीम से रिलेटेड या कुछ और इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, लेकिन बजट और इकोनॉमिक सर्वे दोनों को दोनों ध्यान से पढ़ लीजिए। उसमें जिसने भी आपने बजट पढ़ा है, मैं बता देता हूं कि जो रेलवे बोर्ड के चेयरमैन हैं उन्होंने कहा है कि 2021 जनवरी में, यानी अभी जो महीना जनवरी का गुजरा है, उसमें जो फ्रेट लोडिंग थी रेलवेज पे वो अब तक की हाईएस्ट थी। फ्रेट मतलब कि जो सामान रेलवेज पर गुजरता है। तो रेलवेज के दो काम हैं, एक तो पैसेंजर्स को लेके जाना, अगर आप में से मुझे किसी को मुंबई जाना है तो दिल्ली से ट्रेन पकड़कर जा सकते हैं, एक तरीका है। दूसरा जो सामान ट्रांसपोर्ट होता है, गुड्स जो ट्रांसपोर्ट होते हैं, फ्रेट ट्रांसपोर्ट जिसे कहा जाता है, वो भी रेलवेज एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन उसका प्ले करता है। तो जो फ्रेट ट्रांसपोर्ट था वो 2021 जनवरी में सबसे ज्यादा हाईएस्ट था। तो एक बात है, अच्छी बात है, कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के बावजूद भी आज तक का हाईएस्ट था। ऐसा नहीं कि पुराने साल का सबका मिला के। दिस मींस कि इकोनॉमिक एक्टिविटी जो कि पैंडेमिक की वजह से रुक गई थी, कम हो गई थी, वो बेसिकली अब दोबारा से बढ़ रही है। क्योंकि अगर सामान ट्रांसपोर्ट हो रहा है तो इसका मतलब मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, एक सीधा सा पैरामीटर है। अगर फ्रेट ट्रांसपोर्ट बढ़ रहा है इसका मतलब इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ रही है, चीजों की प्रोडक्शन बढ़ रही है, एक जगह से दूसरी जगह पे उन्हें बेचने के लिए लिए जा रहा है। हावेवर इसमें एक प्रॉब्लम है कि जो बजट में एक मुद्दा इंपॉर्टेंट वाला रह गया है कि फ्रेट अर्निंग्स कितनी है। इस साल की जो फ्रेट अर्निंग्स हैं वो जो प्रोजेक्टेड हैं वो है एक हजार, एक लाख चौबीस हजार एक सौ चौरासी करोड़ रुपए 2020 से 2021 के लिए। फाइनेंशियल ईयर, आप ये भी आ, समझते होंगे कि जो गवर्नमेंट का जो फाइनेंशियल ईयर होता है वो अप्रैल से अगले साल मार्च तक चलता है। तो जब 2020-21 बोला जाता है, कभी आपने पढ़ा होगा, तो इसका मतलब जो 9 महीने हैं वो 2020 के हैं और जो 3 महीने हैं वो 2021 के, जनवरी फरवरी मार्च, जनवरी फरवरी मार्च, और यहां पे अप्रैल से लेकर दिसंबर तक ये हमारा फाइनेंशियल ईयर है। इसी तरीके से अगर हम आ, जो गवर्नमेंट के फाइनेंसेस है कि एक साल में कितना खर्चा किया, एक साल में कितना रेवेन्यू हुआ, वो इस फाइनेंशियल ईयर यानी कि किसी साल के अप्रैल, 1 अप्रैल से लेकर अगले साल के 31 मार्च तक काउंट होता है। तो जो 2020 से 2021 यानी जो कोरोना वाला पूरा का पूरा फाइनेंशियल ईयर है, उसमें जो रेलवेज के फ्रेट रेवेन्यू है यानी कि सामान को ट्रांसपोर्ट करने से कितना रेवेन्यू आया, उसकी अर्निंग्स है 1,24,000 करोड़। लेकिन ये काफी अच्छी है, बढ़ गई है, पिछले साल से बेहतर है, यानी कि 2019-20 से तो बेहतर है, लेकिन 2019-20 से बेहतर है, लेकिन 2018-19 यानी दो साल पहले 1,27,000 करोड़ थे, यानी कहीं ना कहीं पर कुछ ना कुछ कमी भी आई है। इसका मतलब पिछले साल तो हो सकता था कि कोरोना की वजह से ऊपर से सिर्फ फ्रेट रन ही चल रहा था, जो पैसेंजर रेवेन्यू था वो तो बिल्कुल कम ही हो गया होगा, क्योंकि लॉकडाउन लगा हुआ तो बहुत ज्यादा लोग ट्रैवल नहीं कर रहे थे, बट फ्रेट उस समय फ्री हो रहा था तो बढ़ भी रहे थे, लेकिन उसके बावजूद भी 2018-19 से ज्यादा नहीं है। एक इशू हो गया कंसर्न्स का, फाइनेंशियल का। हम इस समय रेलवेज के Financial Distress के बारे में बात करेंगे तो पॉइंट टू पॉइंट ये देखेंगे कि क्या रेलवेज एक्चुअली में अच्छी फाइनेंशियल हालत में है या नहीं। तो पहला तो देखें कि फ्रेट बढ़ रहा है परंतु उसके बावजूद भी उस लेवल पर नहीं बढ़ रहा है जिस पर बढ़ना चाहिए, ठीक है, 2018 में उससे भी ज्यादा था। दूसरा एक सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है ऑपरेटिंग रेशियो की, हमारा जो बजट था जिसमें रेलवेज का जो सेक्शन था उसमें ऑपरेटिंग रेशियो जो होता है उसको थोड़ा सा आर्टिफिशियली लो रखा गया है। ऑपरेटिंग रेशियो समझिए कि अगर आप एक कंपनी चलाते हैं और सपोज कीजिए आपने पूरे साल के अंदर अंदर 10 लाख रुपए कमाए, कैलकुलेशंस की इजी के लिए यूज करते हैं, पूरे साल में 10 लाख रुपए कमाए। अब उस कंपनी चलाने के लिए पूरे एक साल में आप लोगों की सैलरी भी देंगे, आप इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी देंगे, आपके और भी कई खर्चे होंगे, ट्रैवल के भी खर्चे होंगे।
अब ये देखना कि आपने 10 लाख रुपए का जो प्रॉफिट कमाया है उसमें वो सारा का सारा खर्चा जो दूसरी चीजों पर चला गया है वो कितने परसेंटेज है। सपोज कीजिए कि आपने 9 लाख रुपए खर्च कर दिए, 9 लाख रुपीस खर्च हो गए और टोटल 10 लाख रुपए आपने कमाए थे। इसका मतलब आपका ऑपरेटिंग रेशियो जो हुआ वो हुआ 90%, यानी कि 10% आपका शुद्ध प्रॉफिट हो गया। टोटल अर्निंग्स हुई 10 लाख की, खर्चा हो गया 9 लाख का। ऑपरेटिंग रेशियो यानी कि जो काम करने में, ऑपरेट करने में आपकी कंपनी को जितना खर्चा हुआ उसका रेशियो, तो 10%। उसी तरीके से जो रेलवेज का ऑपरेटिंग रेशियो है वो अप्रोक्सीमेटली ऑफिशियल जो फिगर है 2019 में 98% थी, 2020 यानी पिछले वाले साल में 2020-21 जो इस साल है उसमें 96.96 है। मतलब कि जितना भी रेलवेज ने रेवेन्यू कमाया इस पूरे के पूरे साल में 2020 से 2021 तक, फाइनेंशियल ईयर अप्रैल 2020 से मार्च 2021 तक जितना भी रेवेन्यू कमाया उसमें से 96.96% खर्च हो गए, ऑपरेशंस पर ही खर्च हो गए, बाकी जो बचा हुआ 3% हो गया वो हो जाएगा प्रॉफिट। अब इसमें एक प्रॉब्लम है कि ये ऑपरेटिंग रेशियो अच्छा है क्योंकि 3% का प्रॉफिट हो गया, परंतु इस ऑपरेटिंग रेशियो को आर्टिफिशियली कम रखा गया है बजट में। क्यों? क्योंकि बजट में ऑपरेटिंग रेशियो में पेंशन फंड जो है, जो रेलवे कर्मचारियों को पेंशन जाती है, उसको इंक्लूड नहीं किया गया। अगर उसको भी इंक्लूड कर दो तो ऑपरेटिंग रेशियो आएगा 131%, यानी कि खर्चा 131 रुपए का है लेकिन कमाए सिर्फ 100 रुपए हैं। यानी खर्चा की बेसिकली 10 लाख रुपए का है लेकिन कमाए ग्यारह, सॉरी खर्चा ग्यारह लाख तीस हजार रुपए का है लेकिन कमाए गए सिर्फ 10 लाख रुपए हैं। तो ये एक्स्ट्रा, इसका मतलब फाइनेंशियल प्रॉब्लम है। एक बात देखें ऑपरेटिंग रेशियो के बारे में। चलिए दूसरा, क्योंकि ये इंडियन रेलवेज पहली बार शायद ऐसा हुआ है कि वो अपने पेंशन फंड के लिए एडिक्वेटली प्रोवाइड नहीं कर पाए हैं। 78,000 करोड़ रुपए का जो पेंशन पेमेंट है वो नहीं हो पाई है। इंडीड रेलवे मिनिस्ट्री ने एक लोन भी मांगा है केंद्र सरकार से कि बेसिकली जो कमी आई है पैसों की आप उसके लिए हमें लोन दे दीजिए क्योंकि प्रॉब्लम हो सकती है। While the under provisioning for 2020-21 can be explained, pandemic के कारण जो इस साल जो अंडर प्रोविजनिंग हुई है पेंशन के, पेंशन के लिए थोड़ा कम पैसा दिया गया, वो तो समझ में आता है, पेंडेमिक था, इकोनॉमिक डाउन था, लेकिन दो हजार सत्ताईस हजार करोड़ का अंडर प्रोविजनिंग 2019-20 में भी हुई थी जब कोई भी कोविड नहीं था। इसका मतलब यह है कि जो पैसेंजर और फ्राइट अर्निंग्स थे वो 2019-20 में कम थे, 2018 से भी कम थे। इसका मतलब यह है कि जो इकोनॉमिक डाउनस्लाइड है वो बेसिकली कोविड नाइनटीन से पहले ही शुरू हो चुका था। आप देखेंगे तीन चीजें डिस्कस हो रही हैं, 2018, 2019, 2019 और 2020 और 2020 और 2021, तीन साल के बारे में डिस्कस हो रहा है। मोर और लेस आप देखेंगे कि 2018-2019 का साल यूजुअली बेहतर था, उसमें फ्रेट की अर्निंग 1,27,000 करोड़ थी, अब इस वाले में 1,24,000 करोड़ है। ठीक है, बेहतर तो है पिछले वाले साल से, इस वाले साल से सारे के सारे बेहतर है, परंतु उतने बेहतर नहीं है जितने 2018 में थे। उसी तरीके से जो पेंशन फंड्स हैं, पेंशन फंड में भी अंडर प्रोविजनिंग हुई है, लेकिन वो जो अंडर प्रोविजनिंग होनी है वो 2018-19 में ही स्टार्ट हो गई थी। इसका मतलब यह है कि इकोनॉमिक डाउनस्लाइड जो थी रेलवेज की वो पहले से स्टार्ट हो चुकी है। कोविड नाइनटीन का उसके अंदर कंट्रीब्यूशन है जो कि इस साल दिखेगा, परंतु वो उससे पहले ही स्टार्ट हो चुकी है। एक बात होगी, railway finances are basically out of whack. यहां पर एक और बात देखते हैं, इशू क्या है। अब डेकेड में बात कर लेते हैं कि 2010 से 2011 से 2019-20 का पूरा का पूरा 2010 से 2020 के बारे में बात करते हैं तो जो उनका रेवेन्यू है, पैसेंजर और फ्रेट रेवेन्यू, जो पैसेंजर की जो पैसा आता है और जो फ्रेट ट्रांसपोर्ट करने से पैसा आता है, उसमें इंक्रीज हुआ 84%। ये पूरे के पूरे डेकेड के हिसाब से देख रहे हैं हम। लेकिन जो पेंशन और स्टाफ का खर्चा है वो बढ़ गया है 157%, वो डबल हो गया, डबल हो गया। मतलब कि खर्चा अगर रेवेन्यू और फ्रेट भी रेवेन्यू एक सौ सत्तावन पचास परसेंट हो जाता तब तो कोई डरने की बात नहीं थी। पैसा आ रहा है तो बेसिकली स्टाफ और पेंशन दी जा सकती हैं, लेकिन रेवेन्यू नहीं बढ़ रहा है, लेकिन स्टाफ और पेंशन का जो खर्चा है वो बेसिकली डबल हो चुका है। ये प्रॉब्लम हो गई है। The staff plus pension cost 55% of the traffic in 2019, they had shot up to 77.5. 2010 में टोटल जो अर्निंग थी उसमें से 57% पेंशन और स्टाफ की सैलरी के लिए चला जाता था। अब जो टोटल अर्निंग है उसमें से 77% पैसा स्टाफ और सैलरी के लिए चला जा रहा है। ये एक चिंता करने का विषय है। अब ये सवाल जो है कि ये डबल हुआ कैसे, इसमें अचानक से 10 साल में हुआ क्या? एक तो सबसे पहले सेंट्रल पे कमीशन जो कि हर 10 साल में एक बार आता है, सेंट्रल कमीशन की जो रिकमेंडेशन है जिसमें जो हमारे सेंट्रल जो एम्प्लॉयज होते हैं उनकी सैलरी में पर्टिकुलरली इन्फ्लेशन से संबंधित वो कुछ रिकमेंडेशन देती है कि सैलरी में क्या-क्या बढ़ा रहा होना चाहिए। एक तो उसकी वजह से हुआ है। अब यही चिंता की बात है कि 2015 में पिछली बार सेंट्रल पे कमीशन आया था, उसकी वजह से जो सैलरीज थी स्टाफ की, पेंशन थी वो बढ़ गई, लेकिन वो 2025 में दोबारा से आने वाला है। एंड व्हेन 2025 में दोबारा से आएगा तो ये जो स्टाफ की पेंशन और सैलरीज हैं ये बेसिकली और बढ़ जाएंगी, जो कि अभी भी डबल है। इस समय 157% का खर्चा कर रही हैं, इंक्रीज हुआ है। 77% of railways revenue are going into staff salary and pension. In 2025 when the central pay commission, next central pay commission will come, they will actually further increase. ये समस्या हो गई। अब सवाल ये है इमीडिएट चैलेंजेस क्यों कि रेवेन्यू में क्वांटम जंप चाहिए, क्योंकि रेवेन्यू तो अगर देखें बहुत बेहतरीन तरीके से बढ़ नहीं रहा है। 2021 वाले साल में भी बेसिकली 2018 के लेवल का है और 2025 में सैलरी हो जाने वाली है ऑलमोस्ट डबल के हिसाब से। This will be a major concern for railways कि बेसिकली नंबर ऑफ एम्प्लॉइज को कैसे कम करें, क्योंकि जो पेंशन है वो तो इमीडिएटली कम हो नहीं सकती है। सो दो इश्यूज हो गए रेलवेज के सामने, नंबर ऑफ एम्प्लॉइज को कम कैसे करना है, मोर इंपॉर्टेंटली रेवेन्यू के अंदर क्वांटम जंप कैसे लाया जाए। इस कॉन्टेक्स्ट में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं जो डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स है। इस समय कभी-कभी क्या होता है कि जो रेलवे लाइन है उस पर पैसेंजर रेल्स भी चलती हैं और जो फ्रेट रेल्स हैं वो भी चलती है, जिसकी वजह से एफिशिएंसी कम हो जाती है। इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए गवर्नमेंट ने एक प्रोजेक्ट बनाया है फ्रेट कॉरिडोर्स का, डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स, यानी वो वाली रेलवे लाइन जिस पर सिर्फ और सिर्फ रेलवेज गुड्स ट्रांसपोर्ट करेगी। उसमें से दो डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स यानी ईस्ट फ्रेट कॉरिडोर और वेस्ट फ्रेट कॉरिडोर जून 2022 में बनने के लिए तैयार है। ये इसलिए जरूरी है, एक तो ये वाली बात होगी इनकी जरूरी, दूसरा रेलवेज किस प्रकार का फ्रेट ट्रांसपोर्ट करता है, यानी कौन-कौन सा सामान है जो कि रेलवेज ट्रांसपोर्ट करते हैं, उसका मिक्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी जो रेलवेज फ्रेट ट्रांसपोर्ट करता है, जो गुड्स ट्रांसपोर्ट करते हैं, उसमें 50% रेवेन्यू आता है कोल से। तो जो ये 1,24,000 करोड़ की फ्रेट अर्निंग होंगी हमारे पास रेलवेज के पास, अप्रैल 2020 से लेकर मार्च 2021 तक जो 1,24,000 करोड़ रुपए की फ्रेट अर्निंग हुई, उसमें से 50% यानी कि 68,000 करोड़ बेसिकली सिर्फ कोल को ट्रांसपोर्ट करने से आई है। अब सवाल बनता है कि ये जो 50% ऑफ फ्रेट कॉरिडोर्स है वो ट्रांसपोर्ट ऑफ कोल से होती, आती है। इशू ये है कि भारत ने 2015 का पेरिस अग्रीमेंट भी साइन किया है, जिसमें हम कोशिश कर रहे हैं कि कार्बन एमिशंस में रिडक्शन हो धीरे धीरे। जैसे जैसे कार्बन एमिशंस में रिडक्शन होंगी उसी प्रकार से हमें कोल के ट्रांसपोर्ट को भी धीरे धीरे कम करना पड़ेगा, रिन्यूएबल एनर्जी जैसे और ज्यादा उसके ऊपर फोकस करना पड़ेगा। This might actually directly affect revenues of the railway, freight revenue को इफेक्ट होगा। हेंस रेलवेज को अब नए तरीके ढूंढने पड़ेंगे कि जो उनका फ्रेट का जो रेवेन्यू है वो कोल से ना आके दूसरे किसी प्रोडक्ट या दूसरे किसी और चीजों से आना स्टार्ट कर दे, उसमें और किसी तरीके की उनको एफिशिएंसी डेवलप करनी पड़ेगी। दूसरा मेजर इश्यूज अगेन यही वाला जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि स्टाफ को कॉस्ट और जो पेंशन कॉस्ट है वो बेसिकली रेगुलरली बढ़ रही हैं रेलवेज की। Prelims के किसी भी आपका जो भी exam दे रहे हो उसमें Prelims के फोकस में ये फ्रेट कॉरिडोर्स को जरूर पढ़ लीजिए। ये फ्रेट कॉरिडोर्स ट्रांसपोर्ट एक महत्वपूर्ण हिस्सा रहता है, तो मैं एक बार जस्ट साइड में टेंजेंशियली जाके ये बात बता देता हूं कि ये ईस्टर्न और वेस्टर्न कॉरिडोर्स हैं, ठीक है, दो कॉरिडोर जो कि जून 2022 तक ऑपरेशनल हो जाएंगे, they will be commission, तो ये यूज होने लग जाएंगे रेलवेज के द्वारा। ईस्टर्न कॉरिडोर अट्ठारह किलोमीटर का है, लुधियाना से स्टार्ट होता है और डनकनी, डनकनी वेस्ट बंगाल तक चलता है। आपको पता रहना चाहिए कि कौन सा कॉरिडोर का स्टार्टिंग पॉइंट क्या है और एंडिंग पॉइंट क्या है। उसी तरीके से वेस्टर्न कॉरिडोर जो है 1500 किलोमीटर के करीब का है, ये दिल्ली से स्टार्ट होता है और मुंबई तक जाता है, ठीक है। पहले दो DFC western dedicated freight, dedicated का मतलब कि सिर्फ फ्रेट, सिर्फ गुड्स ट्रांसपोर्ट होंगे इस रेलवे लाइंस पर। और उत्तर प्रदेश से Mumbai and eastern dedicated freight corridor Ludhiana in Punjab to Dankuni in West Bengal, basically railway network है उसको डीकंजेस्ट कर देगा, तो जो दूसरी रेलवे लाइन है वो पैसेंजर्स के लिए यूज होंगी और यहां से बेसिकली स्पेसिफिकली गुड्स ट्रांसपोर्ट करे जाएंगे। एफिशिएंसी आएगी इससे बढ़िया। मोर और लेस ये इनकी जो लैंड इसके लिए एक्वायर करनी थी वो सारी की सारी हो चुकी है, 99% of the required land has been acquired और इनका काम अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस पे है इस समय प्लान के अकॉर्डिंग। ये बात ध्यान रखिए कि this is a bigger project. Bigger project में इसको कहा जाता है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल फ्रेट कॉरिडोर।
Golden quadrilateral freight corridor. Golden quadrilateral इसलिए कहा जाता है कि टोटल इसके अंदर सबसे पहले इसको एक क्वाड्रिलेटरल शेप, यहां पे दिल्ली है, एक लाइन दिल्ली से मुंबई तक जाएगी, एक लाइन मुंबई से चेन्नई तक जाएगी और एक लाइन चेन्नई से कोलकाता तक जाएगी और फिर एक कोलकाता से दिल्ली। बन गया कॉरिडोर। साथ में इसके साथ दो और इसके अंदर कॉरिडोर है जिसको कहा जाता है नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट, यानी एक कोलकाता से मुंबई चली जाएगी डायगनली, ये ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर कहलाएगा, और एक दिल्ली से चेन्नई चली जाएगी, यानी कि ये नॉर्थ साउथ कॉरिडोर कहलाएगा। ठीक है, आपको ये सारा का सारा एक बार इसको पढ़ लीजिए क्योंकि इसका एनालिसिस रेगुलरली आजकल exam में आ रहा है इन कॉरिडोर्स के बारे में, कौन कौन से कॉरिडोर्स हैं, कौन से कहां से स्टार्ट होते हैं, सब Prelims में रेगुलरली पूछा जा सकता है। तो you should know about it. Also एक बहुत ही बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है जिसकी भारत की इकोनॉमी पर काफी मेजर असर पड़ सकता है। Hence it is very important and you should know about it. Coming back to the railways, railway का जो बजट है तो वो तो बेसिकली इतिहास में जा चुका है, दोबारा से अलग रेलवे का बजट आएगा नहीं। आपसे जब क्रिटिकल एनालिसिस पूछे रेलवेज के बारे में तो आप वहां पर सजेशंस में एक एडवाइस के तौर पे या एक फ्यूचरिस्टिक कंक्लूजन के तौर पे आप ये कह सकते हैं कि रेलवे बजट दो हिस्ट्री में है, लेकिन हमें जरूरत है एक रेलवे रिपोर्ट की। जैसे इकोनॉमिक सर्वे आता है हर साल जिसमें पूरे भारत की इकोनॉमी का एनालिसिस होता है और फ्यूचर ग्रोथ के प्लान्स होते हैं, उसी तरीके से रेलवेज के लिए भी एक इंडियन रेलवे रिपोर्ट आनी चाहिए, क्योंकि ये चाहे पब्लिक या प्राइवेट हो सबसे बड़ी एस्टेब्लिशमेंट है पूरे के पूरे देश की, तो इसका इकोनॉमी से रिलेटेड बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है, जिससे उसको पूरा का पूरा पार्लियामेंट जो है उसको हर चीज उसकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को, फिजिकल और फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को रेलवेज को अंडरस्टैंड कर सके, एनालाइज कर सके और उसकी डिटेलिंग कर सके। लोगों को जानना जरूरी है कि रेलवेज किस प्रकार से परफॉर्म कर रही है। अभी अभी हमने देखा there might be some issues, उसके फ्रेट कॉरिडोर जो बन रहे हैं उसमें उसका जो फ्रेट का प्रोडक्ट मिक्स है वो कोल पर डिपेंडेंट है, बहुत जरूरी होगा उसको चेंज करना। उसके बाद उसको इंप्रूव करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, जिसके लिए हमें कुछ और नए तरीके अपनाने पड़ेंगे। एंड जो ये बर्जनिंग कॉस्ट है सैलरी की, स्टाफ की और पेंशन्स की, इसको किस तरीके से कम किया जाए, इसके लिए रेलवेज को कुछ ना कुछ इनोवेटिव आइडियाज सामने लाने पड़ेंगे। Railways are in the midst of an unprecedented financial distress and are faced with fundamental organisational issues. इस समय इवेजिवनेस या ऑब्स्फिकेशन यानी कुछ छुपाने की या अवॉइड करने की जरूरत नहीं है, जरूरत है बेसिकली ट्रांसपेरेंसी की रेलवेज के साथ। रेलवे का critical analysis how the Indian railway sector is performing बहुत सरलता से किसी भी exam में पूछा जा सकता है, प्लीज इसको फोकस कर लीजिएगा। In case in case you need the PDF of this video तो ये टेलीग्राम चैनल है where I will share the PDF and the notifications for the upcoming classes. And in case you still have some doubts regarding the class तो मुझे मेरे किसी भी सोशल मीडिया हैंडल पर आप फाइंड आउट करके आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। Some messages are replied very late but they will be replied one way और the other. However if you do like the video तो ये यूट्यूब वीडियो के नीचे कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। That is my favourite part of the day. Have a nice day.